चलिए तो हम लोग बात करेंगे अब राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के बारे में। दिल्ली के बारे में कुछ सामान्य जानकारी हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको दिल्ली का मैप्स में स्थिति बता देते हैं कि कहाँ है दिल्ली आखिर आपका। ये आपका प्यारा भारत है। इसमें देखिए यहाँ जाएंगे तो ये है हमारा केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली, ठीक है। इसमें आपका उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है, इसकी सीमा हरियाणा से लगती है, दोनों राज्यों से लगती है, दोनों राज्यों के बॉर्डर पर ही स्थित है आपका दिल्ली। तो इसी के बारे में हम लोग महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। तो इसकी अवस्थिति की हम लोग बात करें तो 28 डिग्री 24 मिनट 17 सेकंड से लेकर 28 मिनट सॉरी 28 डिग्री 53 मिनट उत्तरी अक्षांश तक, और देशांतरीय विस्तार की बात करें तो 26 डिग्री 50 मिनट 24 सेकंड से 77 डिग्री 26 मिनट 37 डिग्री 37 सेकंड पूर्वी देशांतर तक शामिल है। याद रखिए 28 डिग्री 24 मिनट 17 सेकंड से लेकर 28 डिग्री 53 मिनट उत्तरी अक्षांश, और देशांतरीय विस्तार की बात करें तो 26 डिग्री छिहत्तर डिग्री सॉरी छिहत्तर डिग्री 50 मिनट 24 सेकंड से 77 डिग्री 20 मिनट 37 सेकंड पूर्वी देशांतर तक। अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें तो चौदह सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। कहने का मतलब है कि एक हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है नहीं दिल्ली आपका। इसकी राजधानी आपकी दिल्ली हो गई। सीमाओं की बात करें तो इसकी सीमा उत्तर पश्चिम तथा दक्षिण में हरियाणा मिलेगा, पूर्व में आपका उत्तर प्रदेश देखने को मिलेगा, ठीक है। दो राज्यों से इसकी सीमा लगती हुई है। अगर जनसंख्या की बात करें तो यहाँ जनसंख्या आपको मिलेगा एक करोड़ सड़सठ लाख सत्तासी हजार नौ सौ इकतालीस। इसमें पुरुष हैं आपकी नवासी लाख सत्तासी हजार तीन सौ छत्तीस, महिलाएं हैं आपकी अठहत्तर लाख छः सौ पैंसठ, ठीक है। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा है ग्यारह हजार तीन सौ बीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में, मतलब इतना घना बसा हुआ है। जनसंख्या वृद्धि दर की बात करें यानी 2001 से 2011 के बीच, तो ये देखी गई है 21.2% की वृद्धि हुई है। लिंग अनुपात आपका 868 महिलाएं प्रति हजार पुरुषों पर हैं। कितना? 868।
लिंग अनुपात हो गया। और शिशु लिंग अनुपात की बात करें हम लोग तो यह है जीरो से छः वर्ष में आठ सौ इकहत्तर है, बालिका प्रति हजार बालक, यानी कि आठ सौ इकहत्तर बालिकाएं हैं प्रति एक हजार बालकों पर। साक्षरता की बात करें तो छियासी दशमलव दो प्रतिशत है, पुरुष यहाँ नब्बे दशमलव नौ प्रतिशत, महिलाएं अस्सी दशमलव आठ प्रतिशत। जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या की बात करें तो यह बीस लाख बारह हजार चार सौ चौवन। साक्षरता की बात करें हम लोग तो साक्षर जनसंख्या रही है यहाँ एक करोड़ सत्ताईस लाख सैंतीस हजार सात सौ सड़सठ। पुरुष साक्षरता की बात करें तो यह इकहत्तर लाख चौरानवे हजार आठ सौ छप्पन। महिला साक्षरता की बात करें तो पचपन लाख बयालीस हजार नौ सौ ग्यारह। विधानमंडल की बात करें एक सदनात्मक है, यानी कि यहाँ केवल विधानसभा है। क्या है? विधानसभा है। विधानसभा में सदस्यों की संख्या सत्तर है, लोकसभा सदस्यों की संख्या सात है, राज्यसभा के सदस्यों की संख्या तीन है। समझ में आया? विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? सत्तर। लोकसभा सदस्यों की संख्या सात, राज्यसभा सदस्यों की संख्या तीन। स्थिति की इसकी बात करें हम लोग तो इसके बारे में पहले भी बात कर चुके हैं। उत्तर पश्चिम व दक्षिण में हरियाणा, पूर्व में आपका उत्तर प्रदेश। कृषि क्षेत्र की बात करें तो यहाँ लगभग आपका सत्तर हजार हेक्टेयर क्षेत्र कृषि के लिए है। क्या है? सत्तर हजार। वन क्षेत्र की बात करें तो एक हजार चार सौ तैंतालीस हेक्टेयर है वन क्षेत्र। ठीक है। राजकीय पशु की बात करें तो नीलगाय है। राजकीय पक्षी आपका घरेलू गोरेया गोरेया है। उच्च न्यायालय की बात करें तो दिल्ली है। दिल्ली ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है अभी तक कि अपना उच्च न्यायालय है। अब आपका जम्मू कश्मीर में भी अपना उच्च न्यायालय है उसका। पर्वत, जम्मू कश्मीर के बारे में याद रखिए अभी कुछ क्लियर आंकड़े नहीं हुए हैं, उसके जैसे ही दो हज़ार इक्कीस की जनगणना होगी नए आंकड़े उसमें शामिल हो जाएंगे और उसके बारे में आपको अच्छे से मालूम चल जाएगा। ठीक।
पर्वत, अरावली पर्वत का पर्वतमाला के कटक है रिज। शहरी क्षेत्रों का क्षेत्रफल है यहाँ आपका नौ सौ चौबीस दशमलव अड़सठ वर्ग किलोमीटर। ग्रामीण क्षेत्रों का क्षेत्रफल है पाँच सौ अंठावन दशमलव बत्तीस वर्ग किलोमीटर। नगर निकाय है तीन, गांव है एक सौ पैंसठ, जिले हैं ग्यारह, तहसीलें हैं आपकी सत्ताईस। औसत वार्षिक वर्षा होती है एक सौ चौदह मिलीमीटर। नदी है यमुना यहाँ। इस राज्य में प्रथम राज्यपाल आपके आदित्यनाथ झा हैं और प्रथम मुख्यमंत्री थे चौधरी ब्रह्मा, श्री चौधरी ब्रह्मा। इस राज्य की प्रमुख भाषा की बात करें तो हिंदी देखने को मिलेगी आपको, पंजाबी, उर्दू। महाभारत काल में दिल्ली का नाम इंद्रप्रस्थ था। उन्नीस सौ ग्यारह में कलकत्ता की जगह दिल्ली का को ब्रिटिश भारत की राजधानी बनाई गई थी, लेकिन स्थानांतरित ये घोषणा हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह को, उन्नीस सौ बारह को ये पहुंची थी यहाँ, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता के बाद इसे भारत की राष्ट्रीय राजधानी के रूप में स्वीकार किया गया। संविधान के उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे द्वारा यह विधानसभा का गठन किया गया तथा केंद्र शासित प्रदेश में विशेष राज विशेष दर्जा दिया गया इसे। एक फरवरी उन्नीस सौ बानवे से इसे नया नाम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली दिया गया। यमुना तट पर अवस्थित यह नगर वर्तमान फिरोज शाह कोटला और हुमायूं के मकबरे के बीच अवस्थित है। इस प्रदेश को खंडप्रस्थ और योगनीपुर के नाम से भी आप लोग जानते हैं, खंडप्रस्थ और योगनीपुर। बाद के काल में यह क्षेत्र मौर्य, गुप्त, पाल आदि शासकों के अधीन रहा। इंद्रप्रस्थ के गौतम वंशीय राजाओं के परवर्ती मयूर वंश के अंतिम कन्नौज शासक राज दिलू द्वारा इस प्रदेश को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया गया था। राजा दिलू के राज्यपाल स्वरूप दत्त द्वारा यह दिलू के नाम से एक नए नगर के रूप में बसाया गया। सात सौ छत्तीस, सात सौ छत्तीस ईस्वी में तोमर राजपूतों द्वारा दिल्ली, दिल्ली का के नाम से एक नगर की विधिवत बसाया गया इसे। दस सौ बावन, दस सौ बावन ईस्वी में अनंगपाल द्वितीय द्वारा उस नगर को का पुनरुद्धार और पुनर्निर्माण कर इस नगर को सुरक्षा के लिए लाल कोट नामक किले का निर्माण करवाया गया दिल्ली के लिए।
फिर उसके बाद आपका आगे है अनंगपाल सेकंड, अनंगपाल थर्ड की शासनकाल के दौरान चौहान शासक विग्रहराज द्वारा ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी में इस प्रदेश पर कब्जा कर लिया गया, लेकिन दोनों घरानों में वैवाहिक संबंध की स्थापना के बाद तोमरवंशी वहाँ चौहान शासकों के अधीन शासन करते रहे। विग्रहराज के पुत्र पृथ्वीराज चौहान राय पिथौरा लालकोट किले का विस्तार कर और किला राय पिथौरा के नाम से एक बड़े किले का निर्माण करवाया। इसे दिल्ली का पहला ऐतिहासिक शहर माना जाता है, जो आपके पृथ्वीराज चौहान ने बसाया था। फिर आपने सुना होगा तराइन का, ये आपका क्वेश्चन सब कई बार बन चुके हैं। तराइन के द्वितीय युद्ध में उन्नीस सौ सॉरी ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान की पराजय के बाद ग्यारह सौ तिरानवे में मोहम्मद गौरी एक गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा दिल्ली पर अधिकार कर लिया गया। याद रखिए ग्यारह सौ इक्यानवे में पहला तराइन का युद्ध हुआ था, इसमें आपके मोहम्मद गौरी की हार हुई थी, पृथ्वीराज चौहान जीता था। लेकिन उन्नीस सौ बानवे में दूसरा तराइन का युद्ध होता है, इसमें पृथ्वीराज चौहान की पराजय होती है, मोहम्मद गौरी विजयी होता है। बारह सौ छह बारह सौ छह में मोहम्मद गौरी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने खुद को दिल्ली का सुल्तान घोषित कर दिया। क्या? दिल्ली का सुल्तान घोषित कर दिया। बारह सौ दस में पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर ऐबक की, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद उसका दमाद इल्तुतमिश दिल्ली का सुल्तान बनता है। और याद रखिए दिल्ली का वास्तविक संस्थापक इसी को माना जाता है, इल्तुतमिश को। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद सात मुस्लिम वंश आते हैं: गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, सूरी वंश, मुगल वंश ने एक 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 के बाद एक दिल्ली पर राज किया और अपनी अपनी रुचि और रुझान की छाप दिल्ली पर छोड़ दी। दिल्ली के प्रसिद्ध कुतुब कुतुब मीनार की नींव ग्यारह सौ निन्यानवे में, कब? ग्यारह सौ निन्यानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा डाली गई थी। कुतुब मीनार के समीप ही अलाउद्दीन खिलजी द्वारा दिल्ली का दूसरा नगर सीरी बनाया गया था, सीरी नगर। उसने तेरह सौ पाँच में हौज खास का भी निर्माण करवाया था। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। गयासुद्दीन तुगलक ने तेरह सौ इक्कीस में सीरी के पूर्व में तुगलकाबाद नगर की नींव डाली। यह नगर केवल छह वर्ष तक तुगलक साम्राज्य की राजधानी रह पाया। तुगलक वंश के दूसरे बादशाह मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा श्री और कुतुब के बीच जहां पनाह के नाम से एक नए नगर की स्थापना की गई, जिसे आज चिराग दिल्ली के नाम से भी जानते हैं हम लोग। इस स्थान पर बादशाह द्वारा आठ किलोमीटर के घेरे में तेरह दरवाजों वाला एक परकोटा भी बनाया गया था।
तुगलक वंश के तृतीय बादशाह फिरोज शाह तुगलक, प्रश्न है फिरोज शाह तुगलक द्वारा तेरह सौ चौवन में फिरोजाबाद नाम से एक नया राजधानी नगर बसाया गया। इस नगर को आज फिरोजाबाद, फिरोज शाह कोटला के नाम से जानते हैं हम लोग। लगभग दो शताब्दी के बाद हुमायूं ने अपनी एक अलग नगर दिल्ली फिरोजाबाद नगर की चार किलोमीटर दक्षिण में स्थापित की। यह स्थल आज पुराने दिल्ली के नाम से मशहूर है। इस नगर की बसावट का काम शेरशाह सूरी द्वारा पूरा किया गया। इसी के द्वारा 1540 से 44 के दौरान पुराने किले का निर्माण करवाया गया। 1638 में जहां शाहजहां द्वारा आज के पुरानी दिल्ली को शाहजहांबाद के नाम से बसाया गया, उसके द्वारा वहां पर 1648 में लाल किला और 1650 से 1656 के बीच जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। शाहजहांबाद के चारों तरफ क्वार्ट जाइट पत्थर की एक चार चार दीवार बनवाई गई, जिसके चारों तरफ मुख्य द्वार Delhi gate, Kashmiri gate, Ajmeri gate और लाहौरी गेट के नाम से लगे हुए। 1724 में राजा जयसिंह द्वारा जंतर मंतर बनाया गया और सजुद्दौला द्वारा सत्रह सौ तिरपन चौवन में सफदरगंज का मकबरा भी यहीं बनवाया गया दिल्ली में। अंग्रेजों द्वारा पहले भारत की राजधानी कलकत्ता बनाई गई, परंतु 1911 में सम्राट सम्राट जॉर्ज पंचम द्वारा दिल्ली की को राजधानी बनाने का निश्चय किया गया था। 1912 में ये यहाँ लागू भी हो गई थी। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात इसे भारतीय संघ की राजधानी के रूप में स्वीकार किया गया। उन्नीस सौ छप्पन में इसे केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा भी दे दिया गया। दिल्ली पर विधिवत शासन की शुरुआत अंग्रेजों द्वारा 1805 में शुरू की गई थी। कब? 1805। दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के सुझावों के मद्देनजर केंद्र सरकार द्वारा 1 नवंबर 1956 को दिल्ली की मंत्रिपरिषद और विधायिका का अस्तित्व समाप्त कर दिया गया था। उन्नीस सौ सत्तावन में संसद द्वारा पारित दिल्ली नगर अधिनियम के तहत नगर निगम के गठन के उद्देश्य से उन्नीस सौ अंठावन में चुनाव करवाए गए दिल्ली में। उन्नीस सौ सत्तावन में ही दिल्ली विकास अधिनियम पारित हुआ, जिसके तहत दिल्ली विकास प्राधिकरण की स्थापना भी हुई।
प्राधिकरण द्वारा पहला मास्टर प्लान उन्नीस सौ बासठ में विकसित किया गया था। कब? उन्नीस सौ बासठ में। दिल्ली प्रशासन अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ द्वारा महानगर परिषद, इसमें आपके छप्पन निर्वाचित और पांच मनोनीत सदस्य होते थे, के गठन का प्रावधान कर दिल्ली में सीमित प्रतिनिधित्व वाली सरकार की स्थापना की गई। संविधान में उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रभाव में आया। उन्नीस सौ बानवे में से लागू इस अधिनियम के तहत एक विधानसभा तथा दिल्ली के प्रशासन संचालन के लिए एक उपराज्यपाल तथा उसके उनको विषय में सलाह देने के लिए मुख्यमंत्री के अधीन मंत्रिपरिषद का प्रावधान भी किया गया आपका। उन्नीस सौ तिरानवे के चुनाव के पश्चात इस अधिनियम के तहत पहली विधानसभा का गठन किया गया। नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे में दूसरी विधानसभा गठित की गई। भू आकृतिक दृष्टि की दृष्टि से दिल्ली तीन भागों में विभाजित है। कौन कौन से हैं ये भाग? यमुना बाढ़ एवं गिरिपदीय मैदान, दूसरा पहाड़ी प्रदेश, तीसरा है मैदानी प्रदेश। दिल्ली का सबसे ऊंचा स्थान भाटी गांव, जिसकी ऊंचाई समुद्र तल से 322 मीटर ऊंची है। दिल्ली की भू आकृति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व पहाड़ी है, जो राजस्थान की अरावली पहाड़ियों के पर्वत स्कंद की भांति बना हुआ है। अनंगपाल प्रथम तोमरवंशी राजा के समय बना सूरज कुंड आज भी दिल्ली में मौजूद है। सूरज कुंड। चांदनी चौक का बाजार शाहजहां की लड़की जहां आरा बेगम ने बनवाया था। चांदनी चौक आप लोग सुनते रहते हैं। लाल किला, लाल किला आपका पंद्रह सौ सोलह सॉरी सोलह सौ अड़तालीस में बनकर तैयार हुआ, जिसकी नींव सोलह सौ उनतालीस में रखी गई थी। इस पर नौ करोड़ रुपए उस समय खर्च हुए थे। आप समझ रहे हैं कितनी कीमत होती होगी। सोलह सौ उनतालीस की बात है। सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह ने इस नगर को बर्बाद कर दिया था। नादिर शाह ने। अंग्रेज अठारह सौ सत्तावन में राजधानी राजधानी को दिल्ली से कलकत्ता ले गए थे। पहले आपकी दिल्ली हुआ करती थी। जून उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली को पुनः भारत की राजधानी बनाया गया। दिल्ली के लाल किले में बहादुर शाह जाफर द्वितीय और सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों के सुप्रसिद्ध राजनीतिक मुकदमे मुकदमे भी चले थे। लाल किले।
दिल्ली के इसी लाल किले पर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू ने स्वाधीन भारत का तिरंगा राज राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। आज भी आप लोग देखते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री वहां जाते हैं दिल्ली 15 अगस्त। कुतुब कुतुब मीनार की ऊंचाई 334 फुट है, जिसमें आपकी तीन सौ उन्यासी श्रेणियां मौजूद हैं। पृथ्वी का उसका पृथ्वी पर उसका व्यास सैंतालीस फुट है, जो ऊपर जाकर केवल 9 फुट रह जाता है। लाल किला और जामा मस्जिद के बाद मुगल युग की सर्वोत्तम इमारत हुमायूं का मकबरा का निर्माण 1565 ईस्वी में हुआ। नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर यंत्र मंदिर है, जिसे जयपुर के राजा सवाई जयसिंह ने इसे 1724 में बनवाया था। वर्तमान में नई दिल्ली का निर्माण सर एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर की देखरेख में अंग्रेजों ने करवाया था। इसे भी अच्छे से याद रख लेना। नई दिल्ली में नई दिल्ली में 18 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को महात्मा गांधी ने लक्ष्मी नारायण मंदिर का उद्घाटन किया, जिसका निर्माण बलदेव ने करवाया था। दिल्ली में ही आपका 23 दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका गया था। इस केस के मास्टर आमिर आमिर चंद, अवध बिहारी वसंत कुमार, बाल भाई बाल मुकुंद को फांसी दी गई थी इसी केस के में, ठीक है। अंग्रेज सरकार ने 1877, 1903 और 1911 में कुल तीन बार दिल्ली में विशाल दरबार का आयोजन किया था। पहला दिल्ली दरबार आपका लॉर्ड लिटन के समय हुआ, जिसमें महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी घोषित किया गया। दूसरा दिल्ली दरबार लॉर्ड कर्जन के समय हुआ 1903 में आयोजित किया गया, जिसमें बादशाह एडवर्ड सप्तम की ताजपोशी की घोषणा की गई। तीसरा दरबार आपका लॉर्ड हार्डिंग के समय हुआ 1911 में। बादशाह जॉर्ज पंचम और उस उनकी महारानी इस अवसर पर मौजूद थे। दिल्ली विश्वविद्यालय की स्थापना 1922 में की गई, जिसका पुनः संगठन आपका उन्नीस सौ बावन में किया गया। तो ये था आपका दिल्ली राज्य। इस तरह से आपके कुछ महत्वपूर्ण राज्य थे, इनके बारे में हम लोगों ने जान लिया। आपके मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बारे में तो मैं वैसे भी विस्तार से पढ़ा चुका हूँ, लेकिन अगर कोशिश करूँगा, अगर जब भी टाइम मिलता है तो सभी राज्यों के बारे में एक सामान्य अच्छे से डिटेल से थोड़ा विस्तार से बता दूंगा, ठीक है। आगे हम लोग बात करेंगे इकोनॉमी के बारे में, यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था को देखेंगे। सबके लिए अर्थव्यवस्था जरूरी होती है, तो आप जुड़े रहिए, बात करेंगे हम लोग, ठीक है।